मैं इसलामुदिन खार और आप देख रहे हैं प्रहार टैंक्स आपको बता दे कि मुम्रा बाइपास से लगकर गाउंदिवी इलाका है और वहाँ पर जाने के लिए जो रास्ता बनाया जा रहा है उसका कॉंक्रिटी करण जो है किया जा रहा है कि कैसे कैसे इस रोट को जो है बनाया गया था लेकिन उसके बारे में अबजेक्शन जो है उठाया है यहां मुम्रा की जो समास सेविका है चेतना दिख्षित मैडम इनका कहना है कि अगर किसी को सही जानकारी देनी है तो वो पूरे लोगों का जो है विस्तार से जानकारी दे कि इस रोट के बारे में किन लोगों ने असलियत में काम किया है और पूरी जानकारी लेकर उसे बताना चाहिए आज चेतना मैडम ने ऑफिस पर प्रेस कॉनफरेंस रखा था लेकिन हम उनसे बात करेंगे जो है इस रोट को लेकर कि किस तरह से वहाँ पर क्या बताया गया और इनका उस रोट को लेकर क्या कहना है कि जब वहाँ से पुराने वक्त में वहाँ पर सिर्फ पत्थर हुआ करता था उस बीच से लोग आते जाते थे लेकिन रास्ता बनाने को लेकर काफी संघर्स वहाँ पर किया गया जिसके बाद आज वहाँ पर रास्ता जो है काफी चोड़ा बन रहा है पहले भी रास्ता था बनाया गया था लेकिन करीब एक गाड़ी जा सकती थी लेकिन आज जो रास्ता है वो काफी अच्छा खूसुरत बन दटा है लेकिन किस तरह से वहाँ पर रास्ति की नियू रखी गई कि रास्ता बनाया गया उसके बारे में हम जानना चाहेंगे चेटना मैडम से क्या बताना चाहेंगे अप गाउ दिभी का जो रास्ता है आप कह रहे है कि वो रास्ता कैसे बना और कैसे वहाँ पर रास्ते की नियू रखी गई लोगों को आने जाने के लिए काफी बड़े-बड़े वहाँ पर पत्थर थे तो दरसल आपने ये भी कहा है कि वहाँ राजन दादा गए थे उन्होंने एक नगर सेवक का नाम लिया तो आपको इस रास्ता कैसे बनाया या उसके बार में क्या जानTr देखके की नियू जो रखी गई नियू के अंदर जो आथ नगर सेवक का नाम लिया गया उसके ओपर मैने अबिस्टिन लिया क्योंकि इस रास्ते की दिमांड किसी भीनगर सेवक ने कीई नहीं थी इस रस्ते का प्रस्ता लेकर खुद मैं स्थानी कामदर डॉक्टर जित्यन रावड साब के पास गई थी और उस रस्ते की निव रखने के लिए हमने काम भी शुरू किया और उस काम को जब हम लोग अंजाम दे रहे थें रोड बनाने का काम कर रहे थ उस वक्त जो संगर्ष हुआ है उस संगर्ष के बाद में वहाँ पर निव रखी गई प्रस्ताव लेके जाने वाली मैं थी कि यहां पर पुनर बसंबस्ती को गाव से जोडने वाला रोड बनना चाहिए किसी भी नगर सेवक का यह प्रस्ताव नहीं था और इस प्रस्ताव को नगर सेवक का क्रेडिट बना कर जो बोला जा रहा था इसके उपर एक अब्जिक्शन था दुसरी बात कि यहां पर जो रोड बना है यह अगर आप इत्याज बताना चाहते हो तो सही पुरा रस्ता बताई है अच्छी तब बना है यह रोड लगम हम दो हजार दो हजार से हम लोग कोट में ही थे और साधर अधर चाहुदा के अन्दर इसके उपर ओर हुई और दो हजार पंदर के मार्च में ओर हम लोगों नहीं यह रोड बना हुआ था उसके बार फिर आगे जो है वो बाद में बना है बाइपास से लेके जा मंदर के जो वाल कंपाूंड है अपोजिट टू फेमस बेकरी आइधिक बेकरी का नाम तो बेकरी के अपोजिट गउतमी होस्पिटल के बाजू का जो वाल कम पांड वहां तक यह रोल जो है यह दो हजार पद्रा में ही बना अच्छा आपको किसी नगर सेवक का जो नाम लिया गये महां उसको लेकर क्या इतराज था नहीं मुझे देखिए वो मेरे दोस्ते अच्छे उनके उपर मेरे को कोई अबजेक्शन नहीं है लेकिन इतियाज बताने वालोंने गलत इतियाज बताया यह अबजेक्शन है अबजिक्शन ये था कि अगर आप स्थानिक बॉडी वालों को अगर क्रेडिट डेना चाहते हो तो उस्वक्त पैनल था तो पैनल के अंदर अगर एक नगर से बक्का नाम लिया रो तो दूसरे नगर से बक्का भी नाम लेना चाहिए और जबकि उस वक्त मैं राश्ट्रवादी की कारिय करता हूँ राश्ट्रवादी के कारिय करता के हिसाब से मैंने ये प्रस्ताव को मेरे राश्ट्रवादी के स्थानिक आमदार के पास ले कर गई जब राष्ट्रवधी के स्थानिक कार्य करता ने साड़े तीन साल कोट में लड़ा राष्ट्रवधी के आमदार निदी से अगर ये रोड बना है तो आप क्रेडिट राष्ट्रवधी की एक नगर से भी कभी थी तो अगर नगर सेवक कोई क्रेडिट देना चाहते हो तो पै मंदिर मंदिर रजिवा था, यह एक लीजी मालकी है, यह एक लीजी के लिए करार पर जमीन दी गई थी शर्तों के उपपर लेकिन जो भी कलेक्टर ने उनको जो भी ये लेंड जाइन मंदिर के यूटिलाइजेशन के लिए दी थी तब जो भी शर्ते थी उसको इनों ने भंग की तो इसके उपपर केस चलू है 2001 से केस चलू था और इन लोगों हमारी ही माल्की है हम ही करेंगे यह पर हम लोग यहां पर किसी को कुछ करने ने देंगे यह एक्चुली देखा जाए तो एक तरकर की जाइन-मंदिर के लोगों की हा एक्षप्ट करने को नहीं तयार थे कि वह हमारा लीज कैनसल हो चुका है अच्छा उस वक्थ रास्ता ब तो उसमें से आते जाते थे लोग लेकिन इन लोगों को आना जाना बन कर दिया था जैन मंदिर वालों ने तो जब हम लोगों को यह मालूम पड़ा कि यह जगा भी जैन मंदिर की हई ही नहीं इन्हों ने मनें ब्रीच किया है कंडिशन्स को तो हम लोगों ने खुद मैं खुद खड़ी थी गावदेवी के बस्ती के लोग थे और अजीज बाटा जो नगर से मनें बड़े कार्य करता थे यहां के रस्ट्रवाधी के उनके सामने हम लोगों ने खुद वो दिवार को तोड़ा और वापस पगडंडी कोट में केस था यह किस ने लड़ा और जो रोट था वो किस के मिरी से बनाए गया कोट के अंदर जो केस था यह किस मैं खुद 3,5 साल रोज कोट मने रोज मिंद से जब डेट पढ़ती थी तब मैं खुद जाती थी वहां पर मैं पीटिशनर हूं आप देख सकते हो इसके अ के लिए ओर आने तक जो भी खर्चा हुआ है यह पुरा एकोनोमिकवल जो बैकडूंड था यह पूरा जो साब में था पूरा खर्चा वकिल के फीज के साथ में एक कर्चा दौक्ट्टिथे रा वप साब ने किया था जब यह रोड के उपर का जानि मंदर का ओब्जेक्श यहां पर रास्ते की एक शुरुवात की आप लोग नहीं, जैसा भी ठीक था रास्ता चलता, ठरकिन अभी बना new पड़ी, रास्ते की new पड़ी, अभी चो काम हो रहा है वहां पर, पर concrete करण किया जा रहा है और रास्ता भी काफी रूंदी करण किया जा रहा है, तो उसके बार का जो रुंदी करण किया जा रहा है इसके बारे में मैं उनको तहे दिल से दरनेवाद दूंगी कि भले आपके दो सब्सक्राइब के अंदर भले आखरी एक साल बचा है आपके टर्म्स को खतम होने के लिए तभी आपका वहां पर ध्यान जा रहा है नो प्रॉब्लेम देर आ गाउन दिवी का जो रास्ता है दरसल ये शुरू से ही विवादों में था तेसा की चेतना मैडम ने बताए नोंने जो है उस रास्ते के लिए जो है कोट में भी गई और काफी खर्च भी हुआ लेकिन वहारार रास्ती के शुरुवात होई और अब जो है खासदार श्रीका शिंदे की निधी से उस रास्ते का जो है चोड़ा करके उसका काम और किया जा रहा है कॉंक्रेटी करन किया जा रहा है आने वाले दिनों में लगभग ये काम पूरा भी हो जाएगा